Hello everyone, welcome to Study with Gyan Prakash. तो दोस्तों, आर ओ आर ओ के बाद, मतलब कुछ ही दिनों के बाद यूपी पुलिस का जो पेपर है उसके भी लीक होने के समाचार मिल रहे हैं। अगर आप सोशल मीडिया पर, ख़ासतौर से अगर आप ट्विटर देखेंगे, जिसको अब आप एक्स कहते हैं, तो मामला ट्रेंडिंग में है। UP Police exam ये पहले नंबर पर ट्रेंड कर रहा है, पुलिस भर्ती, इसके अलावा और भी कुछ चीज़ें हैं जो कि वर्तमान समय में ट्रेंडिंग में चल रही हैं और आज भी ये चीज़ें ट्रेंडिंग में ही रहने वाली हैं। अभी भी ये चीज़ें ट्रेंडिंग में हैं और आप देख रहे हैं कि यूपीपी पेपर लीक, पुलिस भर्ती, UP Police exam, योगी और बहुत सारी चीज़ें। देखो फ्रेंड्स, इस मुद्दे पर अगर आप देखेंगे तो हमारे जो उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं अखिलेश यादव के साथ-साथ कई सारे बड़ी हस्तियों ने भी इस पर आवाज़ उठाई है और साथ ही साथ ये मांग करी है कि ये जो पूरी परीक्षा जिसका पेपर लीक हुआ है, इसकी निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। यहाँ अखबार में भी आप देख सकते हैं कि सिपाही भर्ती परीक्षा का पेपर हुआ लीक, परीक्षा निरस्त कराने के लिए सीएम योगी को लिखा पत्र, एफआईआर कराई जाए। तो पुलिस विभाग में सबसे बड़ी भर्ती परीक्षा को लेकर पूर्व आईपीएस अमिताभ ठाकुर ने एक्स पर पोस्ट करते हुए ये दावा किया है कि परीक्षा से पहले पेपर की, पेपर के प्रश्न लीक कर दिए गए। टेलीग्राम के एक ग्रुप पर ये प्रश्न मिले जिनका मिलान करने पर इस बात का खुलासा हुआ है। तो इसी के साथ यहाँ पर आप देखेंगे अगर तो अमिताभ ठाकुर ने एक पत्र भी लिखा है। ये पत्र किसको लिखा गया है आप देख सकते हैं कि अमिताभ ठाकुर आज़ाद अधिकार सेना, सिपाही भर्ती परीक्षा के संभावित पेपर लीक की निष्पक्ष, उच्च स्तरीय और पारदर्शी जांच, एफआईआर, परीक्षा निरस्त कर विचार विषयक। अब यहाँ पर ये पत्र लिखा गया है, कई सारे लोगों को भेजा गया है ये, सीएम ऑफिस यूपी और साथ ही साथ यूपी पुलिस, डीजी यूपी। तो यहाँ पर ये जो पत्र है इसको आप पढ़ सकते हैं, जो कि वर्तमान समय में अमिताभ ठाकुर जी के ट्विटर हैंडल पर मौजूद है। इसमें मांग की जा रही है कि वर्तमान में जो भी साक्ष्य मिल रहे हैं उनको अगर आधार बनाया जाए तो यूपी पुलिस की जो परीक्षा अभी हाल ही में संपन्न हुई है उसका पेपर लीक था। तो इसके लिए अब एक उच्च स्तरीय निष्पक्ष जांच करवाई जानी यहाँ पर बहुत ही ज़रूरी है। साथ ही साथ दोस्तों, यहाँ पर अमिताभ ठाकुर ने ट्वीट किया है कि आर ओ आर ओ परीक्षा के बाद सिपाही भर्ती परीक्षा के संभावित पेपर लीक की पुष्टिकारक खबरों के बीच आज़ाद अधिकार सेना के अमिताभ ठाकुर द्वारा निष्पक्ष पारदर्शी जांच, समुचित कार्रवाई की मांग की जा रही है। और साथ ही साथ कुछ यहाँ पर सबूत भी भी दिए जा रहे हैं और उसमें ये चीज़ें बताई जा रही हैं कि जो परीक्षा हो रही है उसके लिए जो आंसर की है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये आंसर की सोशल मीडिया पर एग्ज़ाम से पहले ही वायरल हो गया था और इसके बारे में भी विवेक कुमार जो कि एग्जामपुर के हैं, उन्होंने भी अपने ट्विटर हैंडल पर कई सारे सबूत यहाँ पर अवेलेबल करवाए हैं।
भर्ती बोर्ड यूपी पीआरपीबी से हाथ जोड़कर निवेदन है कि आपको सबूत चाहिए तो आप समय दे दीजिए, मैं सबूत लेकर आपके पास आ जाऊंगा, पर आप इसे भ्रामक मत कहिए। आज की सेकंड शिफ्ट के पूरे 150 प्रश्न का सोल्यूशन व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर कई घंटे पहले शेयर किया जा रहा था। इन्होंने जो यहाँ पर स्टेटमेंट दिया है उसको भी आप सुन सकते हैं।
अरुण सर हैं जो कि रीजनिंग के बहुत फेमस टीचर है, आपने इनकी वीडियो देखी होगी। और गुरुजी ने आज अठारह तारीख आप देखोगे, गुरुजी ने एक इन्होंने यहाँ पे कागज डाला, बोला जो पेपर बताया जा रहा है UP police constable morning shift का है, जो एग्जाम अभी परीक्षा केंद्रों पर चला है, मुझे किसी छात्र ने भेजा है, इस बात की पुष्टि नहीं करते, वही पेपर जो भी परीक्षा केंद्रों पर चला है, इस बात की पुष्टि पेपर होने के बाद में हम आप लोग के साथ मिलकर आपको जरूर न्याय दिलाएंगे, ये पेपर होगा। फिर उन्होंने यहाँ पे कहा बेफिक्र हो, ये वाला पेपर नहीं आया, इसका मतलब पेपर लीक नहीं था, बेस्ट ऑफ लक इन्होंने लिखा। अब इसको खोलते हैं, ठीक है। अब इसका देख लेना, यहाँ पे मूल्यांकन करें जो पीडीएफ वायरल हो रही है, इसमें विद्यापति और ये बीजक, वात्स्यायन, संकालू, जल, आग, मुरारी, धीरे धीरे, प्रयोग, सर्ग, रोगी, उनचास, बीस बटे तीन दिन, दस परसेंट हानि, तीन सौ पचहत्तर रुपये, चार परसेंट, पच्चीस, अड़तालीस, सेंटी, बाईस सौ पचास, सारे आंसर देखो आप आराम से चला रहा हूँ, ये नहीं है रीजनिंग ये देखो यहाँ पे पूरा का पूरा इन्होंने कोई।
एक बार सभी अपने स्टूडेंट
तो पूरा वीडियो आप विवेक कुमार के ट्विटर हैंडल पर जाकर देख सकते हैं और इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। दोस्तों इसी के साथ यूपी पुलिस परीक्षा की सेकंड शिफ्ट का पेपर लीक, छात्र पढ़ाई भी करें, छात्र पेपर लीक का पता भी लगाएं, उसके बाद भी छात्र ही सबूत भी दें, यहाँ तक कि सीमित होता तब भी ठीक था, किंतु उसके बाद हो रहे अन्याय के लिए लड़े भी। इतना सब होने के बाद मेहनती छात्र का ही समय और उम्र बीतेगी, किंतु जिम्मेदार लोगों का क्या, अंततः छात्रों का ही अहित क्यों? और ये दशा सभी राज्यों की है, धांधली अपने चरम से भी ऊपर है। ये ट्वीट किया गया है अभिनव मैथ्स के द्वारा। हालांकि दोस्तों अगर हम यहाँ पर यूपी पीआरपीबी का जो ट्विटर हैंडल है अगर उसको देखें तो यहाँ पर ये लिखा गया है कि प्रारंभिक जांच में पाया गया है कि अराजक तत्वों द्वारा ठगी के लिए टेलीग्राम की एडिट सुविधा का प्रयोग कर सोशल मीडिया पर पेपर लीक संबंधी भ्रम फैलाया जा रहा है। बोर्ड एवं यूपी पुलिस इन प्रकरणों की निगरानी के साथ इनके सोर्स की गहन जांच कर रही है। परीक्षा सुनिश्चित और सुचारू रूप से जारी है। ये ट्वीट 19 घंटे पहले किया गया था यूपी पीआरपीबी के द्वारा, यानी कि उत्तर प्रदेश पुलिस रिक्रूटमेंट और प्रमोशन बोर्ड के द्वारा। यही नहीं दोस्तों, अगर आप गूगल करेंगे UP police paper leak 2024 तो आपको पता चलेगा कि हिंदुस्तान के साथ साथ Amar Ujala, news eighteen, Navbharat Times, DNA India और भी बहुत सारे न्यूज़ सोर्स हैं जो कि इस खबर को अपने स्तर पर प्रकाशित कर चुके हैं। आज तक लिखता है, कड़ी सुरक्षा और सख्त पहरे के बीच आयोजित हो रही UP पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा का पेपर लीक होने की खबर सामने आ रही है। सोशल मीडिया पर पेपर के कुछ स्क्रीनशॉट्स और फोटोज़ के साथ दावा किया जा रहा है कि 17 फरवरी को दूसरी शिफ्ट में आयोजित हुई यूपी पुलिस सिपाही भर्ती परीक्षा का पेपर लीक हो गया है। सोशल मीडिया यूजर्स एक्स पर दावा कर रहे हैं कि सेकंड शिफ्ट का पेपर आंसर की के साथ वायरल हो रहा है। इन दावों के बीच यूपी पुलिस भर्ती बोर्ड ने ट्वीट कर जरूरी जानकारी दी है।
यूपी पुलिस भर्ती बोर्ड ने पेपर लीक खबर से साफ इनकार कर दिया है और वायरल दावों की जांच कराने की बात कही है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप सर्च करेंगे तो आपको तमाम खबरें निकल के सामने आएंगी। और इसी बीच अखिलेश यादव लिखते हैं कि यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा 2024 के सभी छात्रों का पेपर लीक होने की खबर सोशल मीडिया पर स्क्रीनशॉट के साथ फैल रही है, जिसे लाखों बेरोजगार युवाओं में आक्रोश का माहौल है। पिछली अन्य परीक्षाओं की तरह इस बार भी रोजगार देने के नाम पर पेपर लीक होने की जो आशंका थी वो सच होकर समाचारों के रूप में सामने आ रही है। तो दोस्तों यहाँ पर जो भी खबरें हैं ये आपको अच्छे से पता है। यहाँ पर सवाल ये उठता है कि आखिर पेपर लीक होते क्यों हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो मामला उठता है वो यही है कि आखिर पेपर लीक हो क्यों रहे हैं और इतनी बड़े स्तर पर ये चीज़ें सामने क्यों निकल के आ रही हैं। अगर 10 20 50 की बात होती तो ठीक था, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ट्रेंडिंग में 1.46 मिलियन पोस्ट है यूपीपी पेपर लीक। तो 100-200 लोगों को हम गलत ठहरा सकते थे, लेकिन अगर 1.46 मिलियन लोग ये बात कह रहे हैं तो निश्चित रूप से इस मामले में कुछ दम है। और सरकार से गुजारिश है कि इस मामले की इस निष्पक्ष जांच जरूर करवाई जाए ताकि सच सामने आ सके और परीक्षाओं में पूरी पारदर्शिता के साथ और कुछ ऐसी तकनीकों का भी ईजाद होना बहुत ही ज़रूरी हो गया है कि ऐसी घटनाएं बार-बार सामने न आएँ। सबसे बेहतर तरीका यही होगा कि अब परीक्षाएं ऑफलाइन ओएमआर सीट पर हो ही ना। सबसे बेहतर रहेगा सीबीटी मोड में परीक्षा हो और जो छात्र सीबीटी मोड में परीक्षा देने में अपने आप को असहज महसूस करते हैं उनके लिए पहले 10-20 मॉक टेस्ट करवा दिए जाएं ताकि वो लोग बिल्कुल सहज हो सकें कि सीबीटी की परीक्षा कैसे दी जाती है। इसके अलावा दोस्तों अगर हमारे जो एक्सपर्ट हैं उनके पास कोई चीज़ निकल के सामने आती है जिससे परीक्षा में पारदर्शिता बनाए रखी जा सके तो वो चीज़ें भी अब सामने लाने का समय हो चुका है। क्योंकि ये बात तो तय है कि ओएमआर सीट पर जब भी परीक्षाएं हो रही हैं तो उसकी शुचिता भंग करने से लोग बाज नहीं आ रहे हैं। सरकार की तमाम कोशिशों के बावजूद भी पेपर आउट हो रहे हैं और इससे सभी की किरकिरी हो रही है, छात्रों की भी हो रही है, साथ ही साथ सरकार की भी हो रही है। छात्रों की किरकिरी होती है उनके परिवार में और उनके दोस्तों के साथ, जिसमें ये कहा जाता है कि तुम इतने समय से तैयारी कर रहे हो और कुछ नहीं कर पा रहे हो। लेकिन अगर किसी को एक घंटे पहले 120 प्रश्न दे दिए जाएं, 150 प्रश्न दे दिए जाएं और अगर कोई व्यक्ति ऐसा हो जो अपनी मेहनत से लड़ाई लड़ रहा हो तो डायरेक्टली क्वेश्चन रटने और मेहनत से उसका सामना करना, ये दोनों दो बातें हैं और ये दोनों बहुत ही अतार्किक बातें हैं। डायरेक्टली 120 प्रश्न पढ़ के कोई 120 प्रश्नों का उत्तर जान जा रहा है और आप शायद 120 पन्ने पढ़ के भी 50 प्रश्नों के उत्तर नहीं दे पाएंगे। तो सारी चीज़ें आपके सामने हैं दोस्तों। आज के वीडियो में बस इतना ही। चैनल पर बने रहिए, जो भी अपडेट मिलेगी आप तक मैं पहुंचाता रहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.